Hello guys welcome to news update please channel subscribe कर लेना। गाइस sidharth की फैमिली ने shehnaaz की तरह आदित को भी भोग पर नहीं आने दिया। जी हाँ, sidharth के लिए जो पूजा रखी गई थी bk में, वहाँ पे आदित को भी इस बार नहीं बुलाया गया, कहें तो लात मारकर निकाला गया। प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा तभी समझ पाएंगे। गाइस देखिए, अभी bk से एक पिक पोस्ट की गई जिसमें sidharth की पूरी फैमिली है और वहीं उनके दोस्त विद्युत भी साथ में थे, sidharth के बेस्ट फ्रेंड थे, रीता माँ के साथ में बैठे थे दोनों साथ में, काफ़ी मतलब ऐसे ना कि रीता माँ उन्हें कंसोल कर रही थी, तो वो पिक आई। तभी से शुरू हो गया, shehnaaz क्यों नहीं जाती हैं, shehnaaz को फैमिली साथ नहीं लेके जाती है, shehnaaz की सच्चाई उन्हें पता है। shehnaaz पिछली बार भी नहीं गई थी तो काफ़ी हंगामा हुआ था। तब आदित गए थे, आदित की पिक थी साथ में फैमिली के, और ये बताया गया था कि देख लिए आदित गया है क्योंकि आदित फैमिली का हिस्सा है, sidharth का भाई है, sidharth के साथ शुरू से ही रहा है। लेकिन अब की बार आदित भी इस पिक में नहीं थे, तो फिर क्या हेटर्स का राग शुरू हो गया। अपना अपना राग अलापते हैं ना कि आदित को फैमिली ने लात मारकर बाहर निकाला, जिस थाली में खाता है उसी में छेद किया है। जी हाँ, इस तरह के कमेंट्स आदित के हैशटैग के साथ, यहाँ तक कि मतलब टैग कर करके, अब पता नहीं वो आदित की आईडी है भी या नहीं, आदित वैसे ट्विटर पर है नहीं, पता नहीं किसको टैग कर देते हैं। तो ये बोला जा रहा है अच्छा हुआ इसको लात मारकर बाहर निकाल दिया। shehnaaz का तो वो पिछले साल ही समझ गए थे और इसको भी अब की बार बाहर निकाला क्योंकि ये हमेशा shehnaaz के साथ रहता है। तो वो बार बार पोक कर रहे थे फैंस को कि देखिए आप लोग कहते हैं आदित shehnaaz के साथ है, फैमिली का हिस्सा है, सबको पता है, फिर भी वो shehnaaz का साथ निभाता है क्योंकि shehnaaz सच्ची है, फैमिली से जुड़ी हुई है, कि अब की बार आदित को भी नहीं बुलाया। तो ये काफ़ी सारी नेगेटिविटी हुई। मेरे कमेंट सेक्शन में भी इस तरह के कई क्वेश्चन आए कि आदित क्यों नहीं गए। सबसे पहले तो हेटर्स के लिए एक बात बता दूं, भाई अगर आपके अकॉर्डिंग देखा जाए कि आदित नहीं गए, उन्हें लात मार के बाहर निकाला, तो आपकी सेल्फ क्लेम्ड फैमिली मेम्बर, आपकी अपनी कहें तो जिसे आप मतलब फैमिली से भी ऊपर समझते हैं, कौन भाई मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, आप जानते हैं ज़्यादातर कई बार रीता आंटी के साथ, रीता माँ के साथ दिखी है वो bk की फ़ोटोज़ में, एक बार लाइफ में भी दिखी थी। तब सब यही कहते थे कि भाई ये फैमिली मेम्बर है इसलिए फैमिली के साथ है, sidharth की पूजा में जाती है, फैमिली का साथ निभा रही है, रीता आंटी के साथ रहती है। इस तरीके से तो उसे भी लात मार के बाहर निकाल दिया, लेकिन हम ये नहीं कहेंगे कि उन्हें बाहर निकाल दिया, सबका अपना अपना टाइम है। आदित दरअसल अभी shehnaaz के साथ भी नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो हो सकता है वो ना हो यहाँ, या shehnaaz जब शूट पर हो तो तब उनके साथ हो, मैं ये नहीं जानती। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आदित ने फैमिली का साथ छोड़ दिया है या फैमिली आदित्य को अब अपने साथ नहीं रखना चाहती। ये बिल्कुल गलत बात है। आदित्य ने कल भी एक इस तरह की पिक पोस्ट की जो पहले सोशल मीडिया पर कभी नहीं थी, क्योंकि फैमिली ने उन्हें हक दिया हुआ है। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आदित्य के पास ये इतनी सारी पिक्स, इतनी सारी पुरानी पिक उन्होंने अपने फ़ोन में रखी हुई होंगी। हाँ, होता है कि भाई कुछ पिक्स, फ़ोटोज़ और मतलब वीडियोस होंगे sidharth के, लेकिन इतने पुराने पुराने फ़ोन में रखना, कई बार फ़ोन की मेमोरी भी फुल हो जाती है, भर जाते हैं, फ़ोन बदलने भी पड़ जाते हैं। हमारे खुद के पिक्स और वीडियोस डिलीट हो जाते हैं, मेरे खुद के, अपने बच्चों के। तो ऐसे में उनके पास हैं, इसका मतलब फैमिली से मिलते हैं और परमिशन है तभी वो अनसीन पिक्स पोस्ट करते हैं और मोस्टली उनके कहने पर ही पोस्ट करते हैं। जैसे आ, अब सब पूजा के लिए गए थे bk, तो वो पिक आई पूरी फैमिली के साथ में, क्योंकि फैमिली ऐसा है ना कि कुछ जैसे sidharth की तरफ से आ जाए कि भाई फैमिली दिख जाए, फैंस इतना करते हैं, उनके लिए प्रेयर्स भेजते हैं, उन्हें विश करते हैं, सब कुछ करते हैं, तो फैमिली बड़े-बड़े मौक़ों पर sidharth की तरफ से चाहती है कि फैंस तक कुछ ना कुछ पहुंच जाए। ओके, और आदित को बस जरिया है क्योंकि वो फैमिली के साथ बहुत पहले से जुड़ा हुआ है और हमेशा जुड़ा रहेगा। तो ये तो हेटर्स का अपना अपना राग है और ये करते रहेंगे। Okay guys, thank you.